Hello everyone, welcome back to our channel Bundle of Learning. आज के वीडियो में हम देखेंगे सेकंड क्लास के बच्चों को Hindi Grammar में कौन-कौन से टॉपिक्स करवाए जाते हैं। Hindi Grammar के टॉपिक सब जगह सेम ही रहते हैं। इसके अलावा एक टेक्स्ट बुक होती है जो कि स्कूल के ऊपर डिपेंड करती है। इस टाइप की टेक्स्ट बुक होती है जिसके अंदर कविताएं होती हैं, स्टोरीज होती हैं। देखिए इस स्टोरी है, इसको देख के क्वेश्चन आंसर्स होते हैं जो फिल करने होते हैं, रिक्त स्थान होते हैं, मैच द फॉलोइंग होते हैं, तो काफ़ी कुछ होता है। इसके साथ साथ इसमें कुछ Grammar पोर्शन भी होता है चैप्टर वाइज। ये जो बुक होती है ये स्कूल बाय स्कूल डिपेंड करती है कि वो कौन सी बुक रेफर करते हैं, बट जो Hindi Grammar का जो सिलेबस होता है वो सब जगह ऑलमोस्ट सेम ही रहता है। सो Hindi Grammar के टॉपिक में फर्स्ट टॉपिक है भाषा। जैसे भाषा किसे कहते हैं, कितने टाइप की होती है भाषा, मौखिक होती है, लिखित होती है। इसे इसके अलावा नेक्स्ट टॉपिक है वर्ण और वर्णमाला। वर्ण क्या होती है, वर्णमाला में कितने वर्ण होते हैं। नेक्स्ट है मात्राएं, शब्द और वाक्य, कौन कौन से स्वर की कौन कौन सी मात्राएं होती हैं, कैसे उनको शब्दों पर लगाया जाता है, शब्द कैसे बनते हैं, वाक्य कैसे बनते हैं, ये सिखाया जाता है। इसके अलावा नेक्स्ट है संयुक्त व्यंजन। संयुक्त व्यंजन कौन कौन से होते हैं, जैसे क और श को मिला के बनता है श क्षत्रिय, त और र को मिला के बनता है त्रय। तो ऐसे कौन कौन से संयुक्त व्यंजन होते हैं, उनको कौन कौन से वर्णों को मिलाकर बनाया जाता है, ये बताया जाता है। नेक्स्ट टॉपिक है संज्ञा। संज्ञा होता है जैसे इंग्लिश में हम नाउन पढ़ते हैं, सेम वैसे हिंदी में होता है संज्ञा। नेक्स्ट टॉपिक इज लिंग। लिंग मीन्स जैसे इंग्लिश में हम जेंडर पढ़ते हैं, इसी तरीके से हिंदी में लिंग होता है। तो वहाँ पे मेल और फीमेल होते हैं, हिंदी के अंदर होते हैं पुल्लिंग और स्त्रीलिंग, जैसे राजा, रानी। नेक्स्ट इज वचन। वचन में एक अनेक, वचन होता है वन एंड मैनी, यानी कि सिंगुलर और प्लूरल का जो कॉन्सेप्ट होता है वो सेम वचन होते हैं। एक वचन और बहुवचन कहते हैं उनको। जैसे बच्चा है, बच्चे का बहुवचन बन जाएगा बच्चे। नेक्स्ट टॉपिक है सर्वनाम। इंग्लिश में हम प्रोनाउन पढ़ते हैं, हिंदी में सेम सर्वनाम होता है। नेक्स्ट इज विशेषण। विशेषण होते हैं एडजेक्टिव्स, इंग्लिश में एडजेक्टिव कहते हैं इनको और हिंदी में होते हैं विशेषण। सो, जब भी हम बच्चों को Hindi Grammar पढ़ा रहे हैं तो उस टाइम पे हम बच्चों को हिंदी के नाम के साथ साथ इंग्लिश नाम भी अगर हम बताएंगे कि इंग्लिश में इनको एडजेक्टिव कहते हैं, तो बच्चों के लिए Hindi Grammar करना काफ़ी ज़्यादा ईजी हो जाएगा और वो ईजिली अच्छे से कर पाएंगे। सो नेक्स्ट टॉपिक इज क्रिया। क्रिया मीन्स वर्ब। जैसे इंग्लिश में हम वर्ब पढ़ाते हैं बच्चों को, वैसे हिंदी में क्रिया होती है। नेक्स्ट इज समानार्थी या पर्यायवाची शब्द, इंग्लिश में इनको कहते हैं हम सिनोनिम्स। नेक्स्ट इज विलोम शब्द, जिनको हम कहते हैं एंटोनिम्स। नेक्स्ट इज दिन और महीने। हिंदी के अंदर दिन, डेज और मंथ को कैसे बोला जाता है, क्या कैसे लिखा जाता है उनको, वो होते हैं दिन और महीने। नेक्स्ट इज अनेक शब्द के लिए एक शब्द, जैसे एक माह में होने वाला उसको क्या बोलते हैं, मासिक, मासिक बोल सकते हैं। अस्पताल में इलाज करने वाले को क्या बोलते हैं, तो वहाँ पे आ जाएगा डॉक्टर। तो ऐसे अनेक शब्दों के लिए एक शब्द। नेक्स्ट इज वाक्य निर्माण, मेक सेंटेंसेस। जैसे इंग्लिश में हम कोई भी एक वर्ड देते हैं उसके बेस पे सेंटेंस बनाना होता है, इसी तरीके से हिंदी में होता है वाक्य निर्माण। नेक्स्ट इज गिनती, काउंटिंग। जैसे इंग्लिश में हम काउंटिंग करते हैं, मैथ्स में हम काउंटिंग करते हैं, वैसे हिंदी की भी काउंटिंग होती है, वो डिफरेंट तरीके से लिखी जाती है, तो हिंदी में भी काउंटिंग बच्चों को लिखना सिखाया जाता है।
अगला है चित्र वर्णन। चित्र वर्णन जिसे हम पिक्चर डिस्क्रिप्शन भी कहते हैं, इंग्लिश में भी हम सेम टॉपिक पढ़ते हैं, सेम टॉपिक यहाँ पे हिंदी में पढ़ा पढ़ाया जाता है, जिसमें बच्चों को चित्र दिया जाता है, उस चित्र के बेस पे बच्चों को पैराग्राफ लिखना होता है या सेंटेंसेस लिखने होते हैं। नेक्स्ट इज कहानी लेखन या स्टोरी राइटिंग। स्टोरी राइटिंग में भी बच्चों को अपने अकॉर्डिंग कोई भी स्टोरी जो है वो अपने लैंग्वेज के अंदर यहाँ पे लिखनी होती है। नेक्स्ट इज डायरी लेखन। डायरी लेखन जिसको हम डायरी राइटिंग कहते हैं इंग्लिश के अंदर, तो कोई भी टॉपिक पे बच्चों को डायरी राइटिंग लिखना सिखाया जाता है कि डायरी राइटिंग का क्या फॉर्मेट होता है, उसी फॉर्मेट पे बेस पे जो टॉपिक दिया जाता है उसके ऊपर डायरी लेखन करना होता है। नेक्स्ट टॉपिक इज अनुच्छेद लेखन। अनुच्छेद लेखन मीन्स जैसे हम इंग्लिश में पैराग्राफ राइटिंग करते हैं, कोई भी टॉपिक दिया जाता है, जैसे इंग्लिश में हम टॉपिक देते हैं माई फेवरेट फूड या my favourite fruit, my best friend, तो ऐसे ही हिंदी में अनुच्छेद लेखन होता है जिसमें जैसे टॉपिक दिया जाता है मेरा प्रिय मित्र, मेरा प्रिय फल, मेरी माँ, तो ऐसे कोई भी टॉपिक दिया जाता है जिनके ऊपर बच्चों को अनुच्छेद लिखना होता है, मीन्स पैराग्राफ लिखना होता है। नेक्स्ट टॉपिक इज गद्यांश। गद्यांश जैसे इंग्लिश में हम कॉम्प्रिहेंशन करते हैं, पैसेज पढ़ते हैं, अनरीड पैसेज और रीड पैसेज, इसी तरीके से हिंदी में भी पठित और अपठित गद्यांश होते हैं। पठित गद्यांश और अपठित गद्यांश दोनों ही एग्जाम में आते हैं, दोनों ही करवाए जाते हैं सेकंड क्लास में बच्चों को। सो ये था सेकंड क्लास के बच्चों के लिए हिंदी ग्रामर का सिलेबस। जब भी हम हिंदी ग्रामर बच्चों को पढ़ाते हैं तो जो भी टॉपिक हम करवा रहे हैं उसका हिंदी के साथ साथ इंग्लिश नाम भी अगर हम बच्चों को बताएंगे तो उससे बच्चों को हिंदी ग्रामर करना ईजी हो जाएगा। अदरवाइज बच्चों को हिंदी थोड़ी सी टफ लगती है, बच्चे थोड़ा सा कन्फ्यूज रहते हैं हिंदी करने में। तो अगर आप हिंदी नाम के साथ साथ अगर इंग्लिश नाम भी बताएंगे तो बच्चा ईजिली हिंदी की ग्रामर को भी अच्छे से कर सकता है। सो, ये था हमारा आज का वीडियो। आई होप आज का जो वीडियो है आपके लिए हेल्पफुल रहा हो। वीडियो अगर हेल्पफुल लगा तो प्लीज़ वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा, और अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। Thank you so much for watching.